ट्रायल बाय फायर देश की राजधानी में सिस्टम कैसे काम करता है, ये सीरीज इसकी बानगी है। बिना किसी राजनीतिक रंग के बनी ये web series trial by fire एक बेहतरीन सीरीज कही जा सकती है। ये कहानी उपहार सिनेमा हादसे से शुरू होकर उपहार हादसे पर आकर ही रुकती है। नेटफ्लिक्स पर काफ़ी पसंद की जा रही ये सीरीज नीलम कृष्णमूर्ति और शेखर कृष्णमूर्ति की किताब ट्रायल बाय फायर पर आधारित है। निर्देशक जे पी दत्ता की फिल्म बॉर्डर की रिलीज के दिन 1997 में दिल्ली के उपहार सिनेमा हॉल में ट्रांसफार्मर में आग लगी। कमाल की बात यह है कि उसी ट्रांसफार्मर में ठीक उसी दिन सुबह भी आग लगी थी। इसकी मूल समस्या को ठीक करने की बजाय बिजली विभाग ने उसके फ्यूज हटाकर उसकी सप्लाई सीधे चालू कर दी। उस दिन सिनेमा हॉल में बेइंतहा भीड़ थी, लिहाजा अतिरिक्त दर्शकों को बैठाने के लिए पहले से बनी बैठक व्यवस्था को बदलकर अलग से कुर्सियां लगाई गईं। सिनेमा हॉल में आपातकालीन स्थिति में निकास की उचित व्यवस्था नहीं थी और बालकनी का दरवाजा स्टाफ ने बाहर से ताला लगाकर इसलिए बंद कर दिया था ताकि उनकी गैर मौजूदगी में कोई आदमी बिना टिकट के अंदर ना आ जाए। सिनेमा घर में आग लगी, लोग बाहर नहीं निकल पाए। कुछ लोगों ने आग की चपेट में आकर और कुछ लोगों ने अंदर भरे हुए धुएं के कारण दम तोड़ दिया। इस हादसे में मरने वालों की संख्या लगभग 50 से अधिक थी और घायलों की संख्या लगभग 100 के करीब। सिनेमाघर उनका है जिनके बारे में कहा जाता है कि उन्होंने आधी दिल्ली बसाई है। बंद दरवाजे से शुरू हुई कहानी सीरीज में दिखाया गया ये मुद्दा बड़े यानी अमीर लोगों का है। पुलिस अपनी धीमी रफ्तार से काम करती है। दिल्ली में काम करने वाली नीलम कृष्णमूर्ति उस बच्चे से मिलने जाती है जिसे उसके दोनों बच्चों के साथ film देखने जाना था, लेकिन वो हॉल के अंदर नहीं जा पाया। ये बच्चा बच गया, जबकि इस सीरीज की मुख्य किरदार नीलम कृष्णमूर्ति के दोनों बच्चे मारे गए। यही बच्चा बताता है कि बालकनी का दरवाजा बाहर से बंद था। नीलम अपने पति के साथ यहीं से एक मुहिम शुरू करती हैं
कि जब हम एक साथ जुड़ते हैं, हम एक दूसरे की ताकत बनते हैं और ये ही उनकी गलती होगी।
दोनों मिलकर उपहार हादसे का शिकार हुए लोगों के परिवारों को संगठित करना शुरू करते हैं। सूखे मेवे का व्यापारी यानी आशीष विद्यार्थी इस संगठन से जुड़ने वालों को अपना निशाना बनाता है। उसे पैसा खूब मिलता है और बदमाशी भी खूब करता है। फिर एक दिन शेखर इस मेवा कारोबारी के घर पहुंच जाता है। ट्रायल बाय फायर उपहार हादसे के पीड़ितों की अगुवाई करने वाली नीलम कृष्णमूर्ति और उनके पति शेखर के संघर्षों की वो दास्तां है जिसका उद्देश्य बदला नहीं बदलाव है। राजधानी चलाने वाले सिस्टम का रिपोर्ट कार्ड उपहार है। कहानी उपहार हादसे से शुरू होकर उपहार हादसे पर आकर ही रुकती है। इस बीच सात एपिसोड की ये सीरीज कानून के, समाज के पुलिस के और मीडिया के चेहरे बेनकाब करती है। सब कुछ शुरू होने से पहले ही सीरीज ये भी बताती है कि ये कहानी काल्पनिक है, लेकिन दाद देनी होगी सीरीज बनाने वालों की, उन्होंने गोपाल बंसल और सुशील बंसल के नाम नहीं बदले। राजधानी दिल्ली में इतना बड़ा हादसा होने के बाद भी प्रधानमंत्री का प्रतिक्रिया ना जताना, उनका शेरों के साथ फोटो खिंचाना, सरकारी दफ्तर से एक आम आदमी का मामले से जुड़े सारे कागजात लाकर घर पर ही तफ्तीश शुरू कर देना, इस सीरीज में ये सब कुछ दिखाया गया है। सीरीज देखते हुए लगता ही नहीं है कि ये 25 साल पुरानी बात है, यूं लगता है कि ये सब कुछ अभी हो रहा है हमारी और आपकी आंखों के सामने, और यही इस सीरीज की जीत है। ये सीरीज ट्रायल बाय फायर शुरू के चार एपिसोड में सरपट भागती है। 1965 की जंग के एक हीरो यानी अनुपम खेर को ये film यानी बॉर्डर इसलिए देखनी है कि वो 1971 की जंग में शामिल नहीं हो पाए। उनकी पत्नी यानी रत्ना पाठक शाह बताती हैं कि उसने एक चित्रकार बनने का अपना ख्वाब अपने पति के ख्वाब को पूरा करने के लिए कुर्बान कर दिया। उधर उपहार में लगे ट्रांसफार्मर की मरम्मत के लिए जिम्मेदार कर्मचारी की बेटी की शादी होनी है। वो तैयारी में लगा है कि पुलिस उसे लेने आ जाती है। सिस्टम के साथ साथ कानून की रखवाली करने वालों की बखिया उधेड़ती इस सीरीज की असल नायक rajshrideshpandey हैं। सीरीज में इन्होंने नीलम कृष्णमूर्ति का किरदार निभाया है। सीरीज का पूरा तेज उनके अभिनय का है। वो मराठवाड़ा की मिट्टी की हैं, जूझते रहना उनकी जिंदगी में शामिल है। और नीलम कृष्णमूर्ति के जुझारूपन को जिस तरह उन्होंने कैमरे के सामने जिया है, वो उन्हें तमाम इकराम का हकदार बनाता है। अभय देओल का अभिनय धीरे धीरे उनकी अपनी ब्रांडिंग बनता जा रहा है। उनका होना कहानी को एक अलग टेम्परेचर देता है। अभय देओल के अभिनय का ही कमाल है कि पूरी सीरीज में वो एक हादसे से पीड़ित व्यक्ति नजर आते हैं। अनुपम खेर, आशीष विद्यार्थी, रत्ना पाठक शाह सीरीज में सीमित समय के लिए हैं, लेकिन कहानी के लिए बिल्कुल उपयुक्त ट्रिगर्स का काम करते हैं। शिल्पा शुक्ला का किरदार असरदार है। वे पड़ोसी की मदद करने वाली ऐसी महिला के किरदार में हैं जो दबाव पड़ने पर उसी के खिलाफ इस्तेमाल होने वाला बयान भी दे देती हैं। इस सीरीज की सबसे बड़ी ताकत आखिरी के तीन एपिसोड्स हैं। आखिरी एपिसोड में uphar अग्नि हादसे को जिस तरह से फिल्माया गया है वो रोंगटे खड़े कर देता है।
हटो! हटो! प्लीज मेरे दोनों बच्चे अंदर।
सारे बच्चे
I'm looking for my children.
हो सकता है कि नीलम कृष्णमूर्ति और शेखर कृष्णमूर्ति ने अपनी किताब में ऐसा ही लिखा हो। सीरीज में कुछ छोटे छोटे किरदार शुरू से बोए गए हैं, जिनकी पौध आखिरी के एपिसोड्स में बननी शुरू होती है, लेकिन इनमें से कुछ किरदार अपनी गति को प्राप्त हुए बिना ही लोप हो जाते हैं। प्रेजेंट और पास्ट दोनों को डिवाइड करने के लिए सीरीज को एडिट करते समय अलग अलग कलेवर दिए गए हैं, जो काफी रोचक बन पड़े हैं। संगीत संघर्ष का साथी होता है। यहाँ बैकग्राउंड स्कोर भी इसी तरह का रचा गया है। नेटफ्लिक्स का नया मैनेजमेंट भारतीय पृष्ठभूमि की अब ऐसी कहानियां चुनने में कामयाब हो रहा है जिनकी रगों में देसी एहसास दौड़ रहा है। सीरीज के तौर पर आ रही ये नई नई कहानियां भारत के छोटे छोटे शहरों के न केवल रंग, रूप, बल्कि उनसे आने वाले कलाकारों को भी अपना अभिनय दिखाने का पूरा मौका दे रही हैं। हमारी तरफ़ से इस सीरीज़ को रेटिंग है 3.5 और आपको ये सीरीज़ कैसी लगी कमेंट करके हमें ज़रूर बताएँ।